जम्मू कश्मीर भारतीय जनता पार्टी की दक्षिणपंथी राजनीति का सबसे बड़ा नाम, उसके तीन अगर सबसे बड़े मुद्दे उठाए जाएंगे तो वो जम्मू कश्मीर का सियासी उपयोग करना। पिछले दिनों जम्मू कश्मीर में धारा तीन सौ सत्तर के कुछ प्रावधानों को भारतीय जनता पार्टी ने बदल दिया और उसके बाद उसे राज्य के हक को छीन करके उसे यूनियन टेरिटरी बनाकर तीन भागों में बांट दिया, जम्मू कश्मीर और लद्दाख। अरसे बाद अब वहां चुनाव कराए जाने की घोषणा की गई है। अब जब चुनाव कराने के लिए कांग्रेस पार्टी और नेशनल कॉन्फ्रेंस, इन दोनों ने समझौता किया है, चुनाव पूर्व गठबंधन की बातचीत शुरू हो गई है, पूरी भारतीय जनता पार्टी rahul gandhi के ऊपर हमलावर हो गई है और एक बार फिर से उन्हीं शब्दों, उन्हीं पदवियों और उन्हीं आरोपों का इस्तेमाल किया जा रहा है जो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से नया नहीं है। देशद्रोही, देश विरोधी, देश को तोड़ने वाले, लोकतंत्र को कमजोर करने वाले, देश को कमजोर करने वाले। तो क्या भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ अगर कोई चुनाव लड़ने के लिए गठबंधन करे, उसकी राय कुछ मुख्तलिफ हो, तो क्या वो देश द्रोही और देश विरोधी हो जाएंगे? उसका सार यही है। क्या राष्ट्रीय कांग्रेस कॉन्फ्रेंस, नेशनल कॉन्फ्रेंस अपने घोषणा पत्र में जो बातें कह रही है और rahul gandhi के साथ समझौते की बात चल रही है, इससे वो लोकतंत्र विरोधी हो जाएंगे? आज की वीडियो में इसकी पड़ताल करेंगे। स्वागत है आप सबका four P M news network पर और आप देख रहे हैं डॉक्टर लक्ष्मण यादव का विश्लेषण। तो सब सूचना ये है, खबर ये है कि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से आरोपों की बौछार कर दी गई है। भारतीय जनता पार्टी की तरफ से सबसे शीर्ष नेता अब हमलावर हो चुके हैं कि वे सारे लोग कांग्रेस पार्टी और नेशनल कॉन्फ्रेंस के ऊपर सवाल उठा रहे हैं और सवाल का आधार बना नेशनल कॉन्फ्रेंस का घोषणा पत्र। थोड़ा सा इतिहास के पन्नों पर चलते हैं दोस्तों, इस पूरी बातचीत की गंभीरता को समझने के लिए। भारत की आजादी के वक्त कुछ इलाके बेहद विवादित हो गए।
और उन्हें रियासतों, भारत गणराज्य, और गणराज्य तो तभी था नहीं, आजाद हुआ था मुल्क, क्योंकि जब तक संविधान लागू नहीं होगा, और उसके शामिल किए जाने का विवाद विवाद लंबा चला। जम्मू कश्मीर को भारत का हिस्सा बनाया गया और उसके साथ कुछ विवाद चिपक गए, लेकिन वह हिस्सा बनाए जाने की प्रक्रिया इतनी मुश्किल, इतने तनाव भरी थी कि जम्मू और कश्मीर के लिए कुछ विशेष प्रावधान कर दिए गए ताकि वहां के लोगों की अपनी निजता भी सुरक्षित रहे और भारत की अखंडता भी सुरक्षित रहे। उनमें से एक प्रावधान था धारा तीन सौ सत्तर और आर्टिकल पैंतीस ए, और इसके तहत कुछ विशेष अधिकार, कुछ विशेष प्रावधान जम्मू और कश्मीर की जनता को दिए गए थे। और इन अनुच्छेद पैंतीस ए और अनुच्छेद तीन सौ सत्तर के नाम पर कुछ जो विशेष प्रावधान थे, इसे दक्षिणपंथी खेमा ये कह के प्रचारित करता था कि यह तो देश का हिस्सा ही नहीं है, हम जब आएंगे तो धारा तीन सौ सत्तर को हटा देंगे। पिछली बार सरकार जब बनी दो हज़ार उन्नीस में, तो दो हज़ार उन्नीस में सरकार मई में बनती है और अगस्त में पांच तारीख को संसद में धारा तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए को के कुछ खास प्रावधानों को बदल दिया जाता है और उसके बाद कई तरह के तर्क दिए जाते हैं सरकार की तरफ से कि अब इन प्रावधानों को बदल करके जम्मू और कश्मीर को बेहतर करने के लिहाज से, आतंकवादी हमलों को रोकने के लिहाज से, सबको हिस्सेदारी सुनिश्चित करने के लिहाज से हम जम्मू कश्मीर में यह विशेष प्रावधान कर रहे हैं। और याद रखिए, जिस समय जम्मू कश्मीर के ऊपर यह विशेष प्रावधान हुए, उस समय जम्मू कश्मीर में राष्ट्रपति शासन लगा हुआ था और ठीक उसके पहले भारतीय जनता पार्टी महबूबा मुफ्ती के साथ गठबंधन में जम्मू कश्मीर की सरकार में शामिल थी। पहले वो सरकार में शामिल होते हैं और उस पार्टी की सरकार में शामिल होते हैं जो लगातार एक नारा दक्षिणपंथी राजनीति की तरफ से दिया जाता था, जहां हुए बलिदान मुखर्जी वो कश्मीर हमारा है। और कश्मीर तो ऑलरेडी भारत का था, देश का हर नागरिक इस बात की बात तायीद करता था। एक देश, एक विधान, एक संविधान, एक झंडा, इसके मुद्दे को उठाया जाता था। जम्मू कश्मीर के कुछ प्रावधान को विशेष तौर पर दिया गया था। और जब पांच अगस्त दो हज़ार उन्नीस को भारतीय जनता पार्टी ने इन प्रावधानों को बदला तो उसके कई समीकरण, कई असर पड़ने लगे। एक तो चुनाव वहां बंद हुआ, यानी दो हज़ार उन्नीस के बाद, उसके पहले बहुत काफी साल पहले चुनाव हुआ था और लगभग दस साल होने जा रहे हैं, वहां कोई चुनी हुई सरकार नहीं।
चुनाव नहीं हुए और अब चुनाव की घोषणा की गई है। और अभी सुप्रीम कोर्ट ने भी ये कहा कि भाई चुनाव ना तो कराइए, और आपने भी ये कहा था कि वहां जल्दी व्यवस्थाएं एकदम दुरुस्त हो जाएंगी तो चुनाव कराएंगे। तो नेशनल कॉन्फ्रेंस वहां की एक पार्टी है जिसके प्रमुख मुखिया फारूक अब्दुल्ला और उनके बेटे उमर अब्दुल्ला वो पार्टी चलाते हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस की तरफ से जो पूरे एक घोषणा पत्र जारी किया गया उसमें लिखा गया कि we strive to restore three seventy and thirty five A and statehood as prior to August five twenty nineteen. अगला पॉइंट था कि reservation policy will be reviewed and any injustice and imbalance will be corrected. Encourage dialogue between India and Pakistan. L O C trade. फिर उसके बाद का पॉइंट था एंड ऑफ अनजस्टिस टर्मिनेशंस। फिर एक पॉइंट था कि restoration of state flag, resumption of full Darbar move. इस बात को लेकर के कांग्रेस पार्टी के ऊपर भारतीय जनता पार्टी हमलावर हो और इस हमले की अगुवाई की अमित शाह यानी गृह मंत्री भारत सरकार। आपको याद होगा कि जब ये गृह मंत्री थे पिछली बार, तब इन्होंने ही यह आ, बिल पेश किया था और इसके बाद ये पूरी बहस चली थी और उसमें ये दावा किया गया था कि आ, जान दे देंगे इसके लिए। आपको याद है क्या बात करते हैं, जान दे देंगे इसके लिए। और उसमें आतंकवादी घटनाएं रुकी नहीं। कांग्रेस पार्टी ने एक बार ट्वीट करके बाकायदे इस बात का सबूत दिया कि narendra modi के प्रधानमंत्री पद की शपथ लिए अड़तीस दिन हो चुके और अड़तीस दिनों में नौ बड़े आतंकी हमले हुए इस बार। और इसके लिस्ट बाकायदे कांग्रेस पार्टी ने दी नौ जून दो हज़ार चौबीस से लेकर के जुलाई दो हज़ार चौबीस तक की। और दावा किया गया था कि जब तीन सौ सत्तर हटेगा तो उसके बाद वहां आतंकवादी घटनाएं खत्म हो जाएंगी। ठीक वही वाला दावा जैसे कि नोटबंदी हो जाएगी तो काला धन वापस आ जाएगा सारा। सबूत आज तक देश को नहीं मिला कि नोटबंदी से कितना काला धन इस देश में आया। कभी भी गृह मंत्री ने, प्रधानमंत्री ने, कभी किसी बड़े नेता ने इस तरह का सवाल पूछना मुनासिब ही नहीं समझा। ये दावे किए जाते हैं झूठ बोलने के लिए। आतंकवादी गतिविधियां रुक जाएंगी अगर हम नोटबंदी कर देंगे, जी एस टी लागू कर देंगे और उसके बाद नोट बदल देंगे। आज तक उसका कोई उदाहरण, कोई ठोस तथ्य नहीं सबूत पेश किए गए।
लेकिन जैसे ही ये गठबंधन राहुल गांधी और नेशनल कॉन्फ्रेंस के बीच में होता है, वैसे ही गृह मंत्री की तरफ से दस सवालों की एक सूची जारी कर दी जाती है और उस सवालों की सूची का शीर्षक होता है, सत्ता के लालच में बार बार देश की एकता और सुरक्षा के साथ खेलने वाली कांग्रेस पार्टी ने जम्मू कश्मीर चुनाव में अब्दुल्ला परिवार के नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ गठबंधन करके फिर से अपने मंसूबों को देश के सामने रखा। याद रखिएगा, जो तीन सौ सत्तर हटाया गया था या उसके प्रावधान बदले गए थे, तो उस समय गृह मंत्री लंबा चौड़ा भाषण उन्होंने दिया था। तो जैसे उन्होंने इसके फायदे गिनवाए थे कि यहां आतंकवादी घटनाएं रुक जाएंगी, वहां के लोगों का संपूर्ण विकास होगा, और उसके बाद परिवारवादी राजनीति के लोग ही इसका विरोध कर रहे हैं। एक महबूबा मुफ्ती परिवार और एक फारूक अब्दुल्ला का परिवार। मुफ्ती मोहम्मद सईद वहां पर पुराने मुख्यमंत्री थे, फिर फारूक अब्दुल्ला मुख्यमंत्री थे, क्या दो परिवार वहां चलाते और परिवारवादी राजनीति का खात्मा होगा। और ये बात वो बीजेपी कर रही है जिसमें खुद गृह मंत्री अमित शाह के बेटे जय शाह बिना बैट बल्ला हाथ में लिए, बिना किसी इम्तिहान को दिए, लेटरल एंट्री के तहत पहले बी सी सी आई के चेयरमैन बनाए जाते हैं और मीडिया में खबरें आती हैं कि वो आई सी सी के चेयरमैन भी बनाए जा रहे हैं। और भारतीय जनता पार्टी में तमाम परिवारवादी नेताओं की भरमार है, फिर भी यह आरोप कांग्रेस और उसके साथ नेशनल कॉन्फ्रेंस और महबूबा मुफ्ती के परिवार के ऊपर लगाया गया था जम्मू कश्मीर। बहरहाल दस सवाल गृह मंत्री ने पूछे, क्या कांग्रेस नेशनल कॉन्फ्रेंस के जम्मू कश्मीर के में फिर से अलग झंडे के वादे का समर्थन करती है? क्या राहुल गांधी, और एक बात याद रखिएगा, जब झंडे की बात आई है मैं फिर से बता दूं, नॉर्थ ईस्ट के कुछ राज्यों में उनका अपना झंडा भी है। पढ़िएगा गूगल करके नागालैंड क्या करता है। क्या जितना इंटेंशन गृह मंत्री का जम्मू कश्मीर को लेकर के है, क्या झंडे के नाम पर नॉर्थ ईस्ट के प्रदेश में है? क्योंकि आपको गूगल करना पड़ेगा, आपको कई बार पता ही नहीं होता, आपको भी उतनी सूचना मिलती जितनी व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी देती है। पढ़ाई और शिक्षा तो ऐसे ही बर्बाद की जा रही है, इसीलिए तो ये पहला सवाल गृह मंत्री की तरफ से पूछा गया। दूसरा कहा, क्या राहुल गांधी और कांग्रेस पार्टी अनुच्छेद तीन सौ सत्तर और पैंतीस को वापस लाकर जम्मू कश्मीर को फिर से अशांति और आतंकवाद के युग में ढेल धकेलने के लिए जे के एन सी के निर्णय का समर्थन कर? और कोई अभी कांग्रेस पार्टी ने पिछली बार कहा कि सरकार बनने के अड़तीस दिन के भीतर अड़तीस बड़े आतंकवादी घटनाएं हुई और कोई आतंकवादी घटना, मतलब कोई सबूत इस बात का नहीं है कि क्या वहां पर आतंकवादी घटनाएं रुकी भी कि नहीं रुकी। और फिर से कांग्रेस पार्टी ने उसके सबूत को दिया।
अड़तीस दिन में नौ बड़ी घटनाएं आतंकवादी, तो गृह मंत्री इसका जवाब क्यों नहीं कभी देते? पाकिस्तान के साथ वार्ता वाला सवाल उन्होंने पूछा कि अलगाववाद को समर्थन दिया जाएगा क्या? अब हालांकि उसके पहले बिरयानी खाने खुद narendra modi जी बिना देश की सुरक्षा व्यवस्था की चिंता किए, बिना किसी पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के पाकिस्तान चले गए थे, लेकिन भाई वो करें तो रासलीला। एल ओ सी ट्रेड शुरू करने के ऊपर सवाल पूछा गया। आतंकवाद और पत्थरबाजी की घटनाओं में शामिल लोगों के परिजनों को फिर से सरकारी नौकरी में बहाल करके ये क्या करेंगे क्या, ये बात सोचिएगा। फिर उन्होंने छठवां आरक्षण विरोधी चेहरा आया, क्या कांग्रेस दलितों, गुज्जर, बकरवाल और पहाड़ियों के आरक्षण को समाप्त कर फिर से उनके साथ अन्याय करने के लिए जे के एन सी के वादे के साथ है? क्योंकि वहां के आरक्षण में घोर विवाद था। मैं जम्मू कश्मीर पिछले दिनों गया था और वहां के आरक्षण प्रक्रिया को लेकर के गंभीर झगड़ा चल रहा था। बीजेपी कहती है कि वहां के दलितों और गुज्जर, बकरवाल, जो गुज्जर जातियां हैं उनको हम आरक्षण दे रहे हैं, लेकिन वहां के लोगों का मानना कुछ और था। लेकिन इस पर बात तो होगी नहीं खुल के। क्या कांग्रेस शंकराचार्य पर्वत, तख्त सुलेमान और हरि पर्वत कोहे मारन के नाम से जाने जाएंगे? क्या जम्मू कश्मीर अर्थव्यवस्था फिर से भ्रष्टाचार में झोंक दी जाएगी? जम्मू कश्मीर भेदभाव की राजनीति। और आखिरी सवाल था, ऑटोनॉमी देने में देने के लिए क्या इनकी सोच का कोई ठोस सबूत निकले? और तो और जब अमित शाह जी कोई सवाल पूछे और Yogi adityanath पीछे रह जाएं, क्योंकि आजकल तो इन दोनों में इस बात की होड़ मची हुई है कि कौन मोदी के बाद कौन, तो ए एन आई पर Yogi adityanath का बयान आ गया, जम्मू कश्मीर चुनाव घोषणा से लोकतंत्र मजबूत होगा। इंडी अलायंस का नेतृत्व कर रही कांग्रेस ने अब्दुल्ला परिवार की एन सी के साथ गठबंधन करके देश विरोधी चेहरा सब, मतलब एक तो चुनाव आयोग में नेशनल कॉन्फ्रेंस रजिस्टर्ड है, भारत के चुनाव आयोग से उसको सिंबल मिलेगा, भारत के चुनाव आयोग का नियम पालित करके वो चुनाव लड़ेगी, फिर भी राष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस से, नेशनल कॉन्फ्रेंस से गठबंधन अगर कांग्रेस कर ले तो वो देश विरोधी हो गई। ये बीजेपी का तर्क है। क्या आप इस तर्क से सहमत हो जाते हैं? फिर सुनिए Yogi adityanath आगे क्या कहते हैं। उनके घोषणा पत्र में भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा और भारतीय संविधान के प्रति निष्ठा पर सवाल खड़ा हो गया। क्या वो इस तरह के सवाल का जवाब देना चाहेंगे? और उनके भी सारे सवाल झंडे से लेकर आरक्षण से लेकर के देश को कमजोर करने का सवाल, वही सारे सवाल थे जो गृह मंत्री अमित शाह ने पूछे थे। और इस तरीके से जो पूरा का पूरा चरित्र भारतीय जनता पार्टी का इस पूरे मुद्दे में आया कि पहले ही राहुल गांधी को और नेशनल कॉन्फ्रेंस के गठबंधन को देश विरोधी साबित कर दो, तो जब देश विरोधी हो जाएंगे तो चुनाव लड़ना आसान हो जाएगा, चुनाव जीतना आसान हो जाएगा। और भारतीय जनता पार्टी जो अपने से अलग राय रखे उसको देश विरोधी, उसको संविधान विरोधी सब कुछ कहना शुरू कर देगी। लेकिन इन बातों का सवाल का दूसरा पहलू कहीं ये तो नहीं कि वहां की जनता खुद भारतीय जनता पार्टी से खासी नाराज हो, जिसका असर देखने को मिला कि लोकसभा चुनाव में कई सीटें ऐसी थी जहां बीजेपी ने अपने कैंडिडेट ही जम्मू कश्मीर में नहीं दिए। और ऐसे में अगर जब चुनाव होने जा रहा है तो इसका चुनाव का फायदा कांग्रेस पार्टी और एन सी को न मिल जाए तो महाराष्ट्र में तो ये काम हो नहीं सकता, हरियाणा में तो ये काम हो नहीं सकता। तो इसके लिए सबसे अच्छा है कि जम्मू कश्मीर में कांग्रेस पार्टी और राहुल गांधी को देश विरोधी घोषित करने का मुहिम छेड़ दो। और उस नेशनल कॉन्फ्रेंस को फारूक अब्दुल्ला के घर बैठक हुई और लगातार बैठक चल रही, उसकी तस्वीरें आ रही थी और उसमें यह तय हो रहा है कि कांग्रेस और एन सी दोनों मिलकर चुनाव लड़ेंगे और एन सी वहां के मुद्दों को उठा रही है जिसे जम्मू कश्मीर के लोग दूसरे नजर से देखते हैं और बीजेपी उसको देश विरोधी नजर से देखती है। तो बीजेपी एक बार फिर से राहुल गांधी के तर्कों को, राहुल गांधी की राजनीति को, इस जम्मू कश्मीर के लोगों की राजनीति को सीधे एड्रेस करते हुए जब मुसीबत में फंस रही है तो उन्हें देश विरोधी घोषित करके अपनी राजनीतिक जीत हासिल करना चाह रही है। क्या आप इस प्रक्रिया से सहमत हैं? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिर मिलेंगे किसी और विशेषण के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।